ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघव राम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल आप और आपका भविष्य कार्यक्रम में एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं मीन राशि की महिलाओं के भविष्य के बारे में। मीन राशि की महिलाएँ भविष्य में क्या करती हैं, इनका आर्थिक स्थिति कैसी होती है, इनका सामाजिक क्षेत्र कैसा होता है, इनका संतान कैसे होते हैं और इनका स्वास्थ्य कैसा होता है, इन सब बारे में आज हम आपसे बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे इस यूट्यूब चैनल आप और आपका भविष्य कार्यक्रम में जब से मैंने ये वीडियो पर प्रारंभ किया है, हमारी बहुत सी माताओं बहनों बेटियों ने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है और उनका लाइक कमेंट्स मैं ज़रूर पढ़ता हूँ। आपको अपने बारे में कुछ विशेष जानकारी भी चाहिए, उसको भी मैं देता हूँ। अब चूँकि यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब से मैंने ये वीडियो बनाना शुरू किया तब से मैंने विशेषकर महिलाओं के लिए जो मैं अलग से वीडियो बनाता हूँ, वैसे मैं पुरुषों के लिए भी बनाता हूँ, लेकिन हमारी माताएं बहनें जो भी उनको अच्छा ज्ञान मिलता है वो कमेंट में लिखती हैं, पढ़कर मुझे अति प्रसन्नता होती है। इसलिए मैं आप लोगों से भी आशा करता हूँ कि आप भी अपने कमेंट में जो भी आपके विचार हैं ज़रूर लिखा करें। और अगर मेरा ये चैनल आपको पसंद आता है तो आप लाइक ज़रूर किया करें, इससे हमारा भी कॉन्फिडेंस बढ़ता है और मुझे भी अच्छा लगता है कि मैं आप लोगों के लिए और अधिक ज्ञानवर्धक वीडियो बनाऊं। तो आइए, मीन राशि की जो महिलाएं होती हैं, मीन राशि का स्वामी गुरु होता है। गुरु शिक्षा का कारक होता है, धर्म कार्यों में अग्रणी होता है, सामाजिक कार्य में भी ये बहुत अग्रणी होता है, पूजा पाठ में बहुत दिलचस्पी होती है और कोई भी ऐसा ज्ञान की चीज़ है तो गुरु का मजबूत होना जरूरी है, क्योंकि गुरु एक ऐसा ग्रह है जो महिलाओं के लिए एक बहुत बड़ा वरदान होता है। जिसकी कुंडली में गुरु अच्छा है, ऐसी महिलाओं का जीवन बहुत सुखमय होता है, इनके पति बहुत अच्छे होते हैं, साथ ही इनकी संतानें भी बड़ी होनहार और शिक्षित होती हैं और इनके जीवन में भी सामाजिक मान सम्मान खूब होता है।
अब मीन राशि की महिलाएँ के बारे में हम थोड़ा उनकी शारीरिक रूप रंग के बारे में बात करेंगे कि मीन राशि की महिलाएँ सुंदर साफ रंग की होती हैं। इनका माथा चौड़ा होता है, मध्यम आँखें होती हैं, गोल होती हैं, इनकी नाक थोड़ी लंबी होती है। इनके शरीर का ऊपरी भाग थोड़ा मोटा होता है, निचला भाग थोड़ा पतला होता है। ये राशि की महिलाएँ बहुत हष्ट-पुष्ट शरीर की होती हैं। इनका व्यक्तित्व बड़ा ही आकर्षक होता है। ऐसी महिलाएँ ईमानदार, कल्पनाशील और विलासी होती हैं। ये अपने सम्मान का विशेष ध्यान रखती हैं। इनमें शासन करने, हुकूमत करने की लालसा होती है, भावना होती है। ऐसी महिलाएँ मिलनसार, मित्रता की चाह, बातचीत करने में निपुण होती हैं। इनमें किसी से बदला लेने की भावना नहीं होती है। ऐसी महिलाएँ खुलकर दान देती हैं, लोगों की सेवा करती हैं, इससे इनको बड़ी प्रसन्नता होती है। वैसे तो यह है कि कभी-कभी ये दान धर्म के चक्कर में अपना नुकसान भी उठा लेती हैं, लेकिन फिर भी इनको विशेष अफसोस नहीं होता है। ऐसी महिलाओं के जीवन में बहुत से उतार चढ़ाव होता है। ऐसी महिलाएँ गुप्त विद्या का ज्ञान भी प्राप्त करने की लालसा रखती हैं। साथ ही सामाजिक कार्य में भी विशेष रुचि होती है। कला विज्ञान के इनमें विशेष रुचि होती है। पढ़ने लिखने में भी ये बड़ी अनुभवी और मेहनती होती है। ऐसी महिलाएँ सेना में, नेवी में विशेष सफल होती हैं। तो मीन राशि की जो महिलाएँ होती हैं, इनके जीवन में कुछ व्यक्तिगत करने की बड़ी लालसा होती है, कुछ बड़ा करें। तो इनके जीवन में जो भी विशेष घटनाएँ हैं उनके बारे में हम आपसे विस्तार से बात करेंगे। अब आइए हम इनसे, इनके बारे में आपको और भी विस्तृत जानकारी देते हैं। धन भाव, कुटुंब भाव, वाणी भाव। अब चूंकि मीन राशि की महिलाओं के धन कुटुंब भाव में मेष राशि बैठता है, इसका स्वामी मंगल होता है, इनकी आवाज़ रोबदार होती है। ऐसी महिलाएं निडर होती हैं, न्यायप्रिय होती हैं, सत्य की हमेशा ये पक्षधर होती है।
धन के क्षेत्र में देखा जाए तो धन इनको बचपन से ही आता रहता है। इनके माता पिता, चाचा, भाई सब इनको धन की सहायता करते रहते हैं। ऐसी महिलाएँ धन के मामले में बहुत अधिक लोभी नहीं होती हैं। धन है तो खर्च करेंगी, नहीं भी धन है तो भी ये धन कैसे आवे इसके विषय में ज़रूर विचार करती हैं, लेकिन कभी भी गलत तरीके से ये धन प्राप्त करना नहीं चाहती हैं। परिवार में देखा जाए तो धीरे धीरे वैसे तो मीन राशि की जो लड़कियाँ होती हैं, ये अपने माँ बाप की बड़ी लाडली होती हैं। ज़्यादातर ये अपने घर में बड़ी होती हैं, लेकिन अगर ये बड़ी नहीं भी हैं तो भी इनके अंदर एक विशेष गुण होता है। अपनी बुद्धि के बलबूते पर ऐसी लड़कियाँ अपने माता पिता की विशेष लाडली तो होती ही हैं, अपने चाचा, भाई, भतीजे आज की भी ये विशेष लाडली होती हैं। क्योंकि ऐसी महिलाएँ बातचीत करने में निपुण होती हैं, कोई भी बात बहुत नाप तोल कर बोलती हैं और जो बोलती हैं वो बिल्कुल सत्य ही निकलता है। वैसे तो ये भी देखा गया है कि शादी के बाद इनके जीवन में ज़्यादातर एकाकीपन भी आ जाता है, लेकिन ऐसी महिलाएँ अपने ससुराल में भी अपने बड़ों की खूब सेवा करती हैं। भाई पराक्रम स्थान। अब चूँकि मीन राशि की जो महिलाएँ होती हैं, इनको भाई भी होता है, बहन भी होती है। बहनों की संख्या वैसे ज़्यादा होती है क्योंकि वहाँ वृषभ राशि बैठती है, उसका स्वामी शुक्र होता है, लेकिन भाई ज़रूर होता है। भाइयों का ये विशेष ध्यान रखती हैं। भाई की सेवा करना, भाई को खुश रखना, भाई के काम में सहायता करना। इसके अलावा भी ऐसी महिलाएँ खेलकूद में भी रुचि रखती हैं, पराक्रमी होती हैं और हमेशा ये लोगों को साथ लेकर आगे चलना इनकी आदत होती है। ये जहाँ भी रहती हैं एक नेता की तरह रहती हैं, क्योंकि इनके अंदर किसी तरह की चापलूसी इत्यादि करने की भावना नहीं होती है। ये सत्य की पुजारी होती हैं, इसलिए लोग इनका सम्मान करते हैं। माता मित्र मकान सुख भाव। अब चूँकि इनके माता मित्र मकान सुख भाव में मिथुन राशि बैठती है, उसका स्वामी बुध होता है, तो ऐसी महिलाओं के मित्र बहुत होते हैं।
सहेलियाँ बहुत होती हैं। ये बातें भी करेंगी, वैसे तो भली रुचिकर बात करती हैं। इनकी बात सुनने के लिए इनकी सहेलियाँ इनके आसपास मंडराती रहेंगी। कुछ ये बोले तो ये जब भी कुछ बोलती हैं <clears throat> अच्छा ही बोलती हैं, ज्ञान की बातें बोलती हैं। हाँ, ये भी देखा गया है कि इनकी माँ इनको विशेष प्रेम करती है। वैसे तो इनकी माँ सबकी सभी बच्चों को प्रेम करती है, लेकिन मीन राशि की महिलाएँ चूँकि ये बड़ी सुंदर आकर्षक व्यक्तित्व की होती हैं, इसलिए इनकी माँ इनके ऊपर विशेष ध्यान रखती है। खान पान, कभी-कभी तो ये भी देखा गया है कि ऐसी महिलाओं को इनकी माँ बिल्कुल लड़कों जैसा सूट बूट व्यवहार, बिल्कुल लड़के जैसा प्यार दुलार करेंगी। कोई भी इनके प्यार दुलार में कोई कमी नहीं रखेंगी। मित्रों के मामले में भी ऐसी महिलाएँ मित्रों के मामले में सावधान होती हैं, मित्रता करती हैं, लेकिन सात्विक मित्रता करती हैं। किसी तरह के मित्रों से ये धोखा नहीं खाती हैं। वाहन के मामले में देखा जाए तो ये वाहन की तो शौकीन होती हैं, लेकिन इनको खुद वाहन चलाना या खुद ड्राइविंग करना कम पसंद होता है। वैसे तो ये सीखेंगी सब ड्राइविंग वगैरह, लेकिन इनको वाहन पर बैठना, आराम के साथ चलना ज़्यादा पसंद होता है। और ये भी देखा गया है कि वैसे अगर इनको बचपन में वाहन सुख ना मिला तो युवावस्था में इनको वाहन सुख जरूर प्राप्त होता है। विद्या भाव, बुद्धि भाव, संतान। अब मैं मीन राशि की जो महिलाएँ होती हैं, ये पढ़ाई लिखाई में बहुत गूढ़ रुचि रखती हैं। विशेषकर मैंने आपको बताया कला विज्ञान में इनकी विशेष रुचि होती है। नए नए खोज करना, नई नई चीज़ों को अच्छी तरह जानकारी प्राप्त करना, तो पढ़ाई लिखाई में ये लगभग अव्वल ही रहती हैं, बड़ी बड़ी डिग्रियाँ प्राप्त करती हैं। और अगर ये और आगे पढ़ाई लिखाई करें तो ऐसी महिलाएँ बड़े बड़े पदों पर प्रोफेसर, उच्च कोटि के राजनयिक और सरकारी विभाग में प्रशासनिक अधिकारी भी होती हैं। चूँकि ऐसी महिलाएँ हमेशा न्यायोचित कार्य करती हैं, इसलिए इनके चरित्र में कभी कोई धब्बा नहीं लगता है। सख्त प्रशासनिक अधिकारी होती हैं, नियम की पाबंद होती हैं और ये जो नियम बनाती हैं उस पर खुद भी पालन करती हैं और दूसरों से भी वैसा ही करने की आशा करती हैं।
संतान के मामले में देखा जाए तो ऐसी महिलाओं के दो से तीन संतान होते हैं। इनको संतानों में वैसे तो पुत्र भी होता है, लेकिन कन्या इनको अवश्य होती है। इनकी कन्या भी बहुत दुलारी, बहुत सुंदर और उच्च व्यक्तित्व की होती है। वो दुबली पतली लंबी होती है, उसकी आंखें बड़ी ही आकर्षक होती हैं। वैसे इनके लड़के भी सुंदर होते हैं, लेकिन इनकी लड़की विशेष तेज तर्रार होती है। पढ़ने लिखने में हमेशा वो अव्वल रहती है और उसकी पढ़ाई लिखाई देखकर मीन राशि की महिलाएं अति प्रसन्न होती हैं। जब भविष्य में इनके बच्चे बड़े हो जाते हैं, वो अपनी मेहनत बलबूते से अच्छी अच्छी नौकरी प्राप्त करते हैं। इनकी लड़की विशेषकर डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, संपादक, एक्टिंग आदि क्षेत्र में विशेष सफलता प्राप्त करती है। कभी-कभी तो इनके बच्चे पढ़ाई लिखाई के लिए इनसे दूर, जन्म स्थान से दूर भी जाते हैं। पढ़ाई लिखाई करके फिर वो अपने घर में वापस आते हैं। तो इनके जो बच्चे होते हैं वो बड़े होनहार होते हैं और पढ़ने लिखने में भी वो बहुत होशियार होते हैं। रोग, शत्रु, कर्ज स्थान। अब मीन राशि के रोग, शत्रु, कर्ज स्थान में सिंह राशि बैठती है, जिसका स्वामी सूर्य होता है। इनके वैसे तो दुबले पतले या यूँ कहें गरीब कमज़ोर लोगों से ये झगड़ा करना पसंद नहीं करती हैं। मीन राशि की महिलाएं हमेशा उन्हीं लोगों से टकराती हैं जो अपने आप को सवा शेर समझते हैं और उनको ये परास्त भी करती हैं। जब तक ये उनको डाउन नहीं कर लेती हैं, ये शांति से बैठती नहीं है, क्योंकि ये बड़ी कूटनीतिक बुद्धि होती है इनकी। दुश्मन को कैसे परास्त किया जाए, उसको कैसे परेशान किया जाए। तो इस तरह से एक बार जो दुश्मन इनसे मुंह खाता है, फिर दोबारा इनके सामने कभी वो झगड़ा करने का या इनका बुराई करने का हिम्मत नहीं करता है। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो मीन राशि की महिलाओं को जलीय संबंधी थोड़ी समस्या होती है। फोड़े फुंसी इत्यादि, सर्दी जुकाम बुखार बहुत जल्दी पकड़ती है, लेकिन इनको कोई अस्थायी या बड़ा रोग नहीं होता है। ऐसी महिलाओं को अपने नाना मामा मौसी का भी सुख प्राप्त होता है और ये अपने मामा मौसी का विशेष सम्मान करती है। पति स्थान, वैवाहिक सुख, व्यापार। अब आप देखोगे कि मीन राशि की महिलाएं जल्दी जल्दबाजी में शादी नहीं करती हैं, ये थोड़ा लेट शादी करती हैं और हमेशा इनकी यही इच्छा रहती है कि इनका पति बहुत सुंदर हो, अच्छा हो, बुद्धिमान हो। पढ़ाई लिखाई में इनसे अधिक होगा तभी मीन राशि की महिलाएँ शादी करती हैं। वो कितना धनी हो, बड़ा हो, इसका मतलब नहीं है। यह अपने विद्या एजुकेशन का विशेष ध्यान रखती हैं, इसलिए इनका पति भी इनसे अधिक पढ़ा लिखा होता है। अब चूँकि पति के घर में कन्या राशि बैठती है, उसका स्वामी बुध होता है, तो इनका पति थोड़ा धन बचाने पर ज़्यादा विश्वास करता है। धन बचाते रहना, वैसे तो यह है कि मीन राशि की महिलाएँ कभी अपने सम्मान के लिए अपने पति से कभी मांग ज़्यादा नहीं करती हैं, लेकिन यह है कि अपने पति का ध्यान बहुत रखती हैं। समय से उनको भोजन देना, समय से उनका ऑफिस जा, जाना है तो तैयारी कराना। इनके हर जो पति होते हैं ज़्यादातर वो व्यापार बिजनेस में सफल होते हैं। अगर वो नौकरी भी करते हैं तो अच्छे अच्छे और उच्च पदों पर रहते हैं। व्यापार के क्षेत्र में मीन राशि की महिलाएँ बहुत सफल पाई जाती हैं। ये अगर समुद्र से निकलने वाली चीज़ जैसे मोती, शंख या जो भी आभूषण इत्यादि, हीरे मोती जवाहरात, इन सब का अगर ये बिजनेस करती हैं तो इसमें ये बहुत सफल होती हैं। वैसे ये कपड़ा व्यापार, होटल का व्यापार आदि में भी सफलता प्राप्त करती हैं, खाने पीने की भी चीज़ों पर। लेकिन खाने पीने की चीज़ों के बजाय ये फैशन डिजाइनों की वस्तुओं का व्यापार करने में अधिक सफलता प्राप्त करती है। दुर्घटना, एक्सीडेंट, मृत्यु स्थान। अब आप देखोगे कि यहाँ पर तुला राशि बैठती है, उसका स्वामी शुक्र है। तो मैंने आपको पहले ही बताया, ऐसी महिलाएँ वाहन इत्यादि चलाना कम पसंद करती हैं, ज़्यादातर ड्राइवर इत्यादि रखती हैं और उसको भी समय समय पर टोकती रहती हैं। तेज नहीं चलाना, ये इधर मोड़ो उधर, जो भी है, एक प्रकार से ये चलाती नहीं है, लेकिन पूरे वाहन पर ये नियंत्रण रखती है, इसलिए इनको चोट चपेट की संभावना बहुत कम होती है। भाग्य स्थान, धर्म स्थान। अब आप यहाँ पर मीन राशि की जो महिलाएँ होती हैं ये बहुत कट्टर धार्मिक होती हैं, अपने धर्म के प्रति इनकी बहुत बड़ी आस्था होती है। ये पूजा पाठ में भगवान का, माता जी का या जिस भी देवता की ये अपने धर्म के अनुसार पूजा करती हैं, उसमें ये बहुत अधिक लीन हो जाती हैं। पूजा पाठ करते समय ये इतना ध्यान मग्न हो जाती हैं कि इनको स्वतः भी ध्यान नहीं रहता है कि कितनी देर हो गई पूजा करते हुए। इसके अलावा ऐसी महिलाएँ दान धर्म करना अपनी खुशी का मुख्य स्रोत समझती हैं, खूब दान धर्म करती हैं।
और कभी-कभी तो ऐसी महिलाएँ तीर्थ यात्रा में भी बहुत कुछ दान कर देती हैं। दान करने के मामले में मीन राशि से बढ़कर अन्य राशियों की महिलाएँ बहुत कम पाई जाती हैं। पूजा पाठ के क्षेत्र में नए नए ग्रंथ पढ़ना, अपने धर्म के और अध्ययन करना, ये इनकी एक विशेष रुचि होती है। और यही कारण है कि भगवान की कृपा भी इनको मिलती रहती है। ये अपने दान धर्म इत्यादि करने के कारण ही अच्छा खासा मकान इनका बनता है। इनके बच्चे बड़े अनुभवी और आगे चलकर बहुत सुखी होते हैं। और ये भी देखा गया है कि मीन राशि के बच्चे हमेशा अपने माता पिता के पितृ मातृ भक्त होते हैं। इनकी आज्ञा का वो हमेशा पालन करते हैं। पिता स्थान, मान सम्मान, प्रसिद्धि। अब चूंकि दसम घर में इनके धनु राशि बैठती है, जिसका स्वामी गुरु होता है, तो ऐसी महिलाएं बहुत सात्विक काम करती हैं। काम भी करेंगी लेकिन किसी तरह का कोई गलत काम ना हो, कोई बदनामी वाला काम ना हो, किसी को दुख देकर कोई काम ना हो, तो ये सामाजिक चीज़ों का विशेष ध्यान रखती हैं। काम करते करते अचानक इनके मन में किसी तरह का कोई समस्या आती है तो ऐसी महिलाएं बातचीत में मेधावी होती हैं, अपने अधिकारियों से भी अपने काम के विषय में सलाह मशवरा करती रहती हैं और इनके अधिकारी लोग भी इनके काम से प्रसन्न रहते हैं, इनका बड़ा सम्मान करते हैं और इनका समय समय पर उन्नति होती रहती है। ऐसी महिलाएं विशेषकर अपने ससुर का विशेष सेवा करती हैं और उनकी आज्ञा का पालन भी करती हैं और कभी-कभी तो अपने ससुर आदि को ये गुरु की तरह अच्छी अच्छी सलाह देना, उनका ये करो वो करो, और इनके ससुर आदि घर के बड़े बुजुर्ग लोग इनकी बातें मानते खूब हैं। लाभ स्थान बड़ा भाई। अब आप देखोगे कि इनके लाभ स्थान में मकर राशि बैठती है, जिसका स्वामी शनि होता है। तो ऐसी महिलाएं अपने कोई भी व्यापार बिजनेस अगर ये प्रारंभ करती हैं तो युवावस्था में ये इनको बहुत अधिक परिश्रम करना पड़ता है। व्यापार को आगे ले जाने के लिए वैसे ये बहुत परिश्रम करती हैं और जब ये अपनी उम्र के 40-42 साल की हो जाती हैं तब तक इनका व्यापार बिजनेस बहुत अच्छा चलने लगता है, खूब धीरे धीरे वो फैलने लगता है। इनका, इनके द्वारा किया गया व्यापार आगे चल के इनके बच्चे भी करते हैं और इनके द्वारा चुना गया व्यापार कभी बंद नहीं होता है। ये अगर कोई फैक्ट्री डालती हैं तो बहुत भविष्य की बातों को ध्यान में रख के व्यापार करती हैं और उसमें सफलता भी प्राप्त करती हैं।
भाई के मामले में देखा जाए तो ऐसी महिलाएँ अपने भाई के साथ साथ अपनी बहनों का भी ध्यान रखती हैं और समय समय पर उनकी भी सहायता करती रहती हैं। व्यय स्थान, खर्च स्थान, विदेश स्थान। अब इनके व्यय स्थान में कुंभ राशि बैठती है, उसका स्वामी शनि है। ऐसी महिलाएँ खर्चा तो ऐसे खर्चालु स्वभाव की तो ज़रूर होती हैं, लेकिन ये कोई भी सामान जल्दबाजी में, भड़बड़ी में खरीदती नहीं है। किसी भी सामान को खरीदने से पहले खूब अच्छी तरह उसकी जांच पड़ताल करना, मोल भाव करना, फिर जाकर ये कोई चीज़ खरीदती हैं। इनके द्वारा खरीदे गए सामान में ज़्यादातर अच्छे होते हैं, ये धोखा कम खाती हैं। यात्राएं ये खूब करती हैं। इनके जीवन में बहुत यात्रा होती है और दूर दूर की यात्रा, तीर्थ यात्रा इनकी विशेषता होती है। तीर्थों में जाना, दान धर्म करना, पूजा करना, ध्यान लगाना, यह इनकी जो एक विशेषता होती है। इससे इनका जीवन बड़ा सुखमय और भविष्य मंगलमय अच्छा होता है। इनके बच्चे भी बड़े होनहार, इनकी बहुएं भी इनकी सेवा भाव करती हैं, इनकी लड़की दामाद भी इनका बड़ा सम्मान करते हैं और इनका पति भी जीवन पर्यंत भविष्य में भी इनका खूब सम्मान करता रहता है। जिन महिलाओं का कुंडली में गुरु कमजोर है, नीच का है या पापक ग्रहों के साथ बैठा है, ऐसी महिलाओं को प्रतिदिन ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः का मंत्र जाप करना चाहिए। गाय को रोटी खिलाना चाहिए। अगर गाय को रोटी खिलाते समय गुड़ भी लगा दें या चीनी डाल दें तो सोने पे सुहागा होता है। ऐसी महिलाओं को पुखराज सवा तीन रत्ती का अपने तर्जनी उंगली में गुरुवार के दिन सुबह सात से नौ के बीच सोने की अंगूठी में बनाकर धारण करने से इनकी जिन महिलाओं की शादी नहीं हो रही है उनकी शादी तो जल्दी हो जाती है। जिनका पति के साथ किसी तरह का वैचारिक मतभेद है वो वैचारिक मतभेद समाप्त हो जाते हैं। जिन महिलाओं को संतान होने में कोई समस्या है उनको संतान ही होता है और वो भी पुत्र ही होता है। तो इस प्रकार से मीन राशि की जो महिलाएं हैं वह अपने सेवा भाव, धर्म भाव, दान धर्म से अपने जीवन को बहुत सुखमय और अच्छा बना बनाती है। तो मित्रों, आज मैंने आप लोगों को मीन राशि की महिलाओं के भविष्य के बारे में जो बताया है, मुझे आशा है कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है और आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना मत भूलिए। नमस्कार।